हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot expert triple six पे आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। गाइस, आज मैं जो रीडिंग कर रही हूँ उसमें आपको थ्री टाइम्स Chutki बजानी है। क्यों बजानी है वो मैं बताने वाली हूँ, ठीक है। अगर आप Chutki बजाएंगे तो किसी की एनर्जी हमें कैच होगी, ठीक है। तो जिस किसी का भी नाम लेकर आप थ्री टाइम्स Chutki बजाएंगे उसके मन में आपके, आपको लेकर क्या है ये हम चेक करने वाले हैं, ठीक है। तो बहुत से लोगों से रेजोनेट करती है गाइज, एक बार चेक ज़रूर कीजिएगा इस रीडिंग को, ठीक है। इस रीडिंग पे आए हैं तो बहुत कुछ जानने को आपको मिलेगा Chutki बजा के किसी के बारे में, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं शफल कर लेती हूँ, फिर उसके बाद Chutki बजाएंगे, ठीक है। मेरे साथ आप बजाइए, यूनिवर्स हमें गाइड करें। कार्ड्स को शफल करके मैं बताऊंगी कि इस इंसान के मन में आपके लिए क्या है, ठीक है। क्या चल रहा है उसके मन में, इंसान के इंसान के बारे में हम जानेंगे। मेल फीमेल कोई भी हो सकता है, मैरिड अनमैरिड, ठीक है, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड कोई भी, किसी के भी बारे में आप देख सकते हैं। और लिटरली कोई अजनबी भी है तो उसके बारे में भी देख सकते हैं, उसके मन में क्या चल रहा है, ठीक है। इवन उसका नाम ज़रूर याद होना चाहिए आपको, इतना ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। और जनरली जिसके बारे में जानना चाहते हैं उसी का नाम सोचिएगा। अगर आप किसी सेलिब्रिटी के बारे में पूछेंगे तो फिर नहीं मिलेगी रीडिंग, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि इस इंसान की एनर्जी क्या है। तो थ्री टाइम्स यूनिवर्स हमें गाइड करें, एंजल्स हमें बताएं कि थ्री टाइम्स Chutki बजाकर व्यूअर्स जो नाम सोच रहे हैं उनके दिल में मेरे व्यूअर्स के लिए क्या भावनाएं हैं। चलिए देखते हैं। One two and three. Okay guys, तो मैंने कार्ड्स को शफल कर लिया है। चलिए देखते हैं चार कार्ड निकाल के क्या आती है आपके लिए रीडिंग। ओके, इस इंसान की खुद की एनर्जी ले लेते हैं। सबसे पहले हम फोर कार्ड्स निकालें गाइस। ओके, तो सबसे पहले इनकी खुद की energy two of swords. Okay, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन में है, आपके लिए सोच नहीं पा रहे, समझ नहीं पा रहे। दो ऑप्शन इनके पास हो सकते हैं, दो रास्ते हो सकते हैं, ठीक है। दूसरा कार्ड ये आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, seven of pentacles. Seven of pentacles एक आपके बारे में सोच रहे हैं कि आप जो है बहुत ज़्यादा पेशेंस रख के इंतज़ार कर रहे हो किसी बात का, ग्रोथ का, आगे बढ़ने का, ठीक है। इस तरह से आप पेशेंस रख के वेट कर रहे हो किसी चीज़ का, ठीक है। आपके लिए फीलिंग्स क्या है इस इंसान की, थ्री ऑफ पेंटिकल्स। ये आपके वर्क प्लेस से हो सकते हैं या फिर आपके साथ पार्टनरशिप फ्रेंडशिप करना चाहते हैं, ठीक है। या आपके साथ लिटरली कोई काम करना चाहते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे लगता है। या फिर आपकी दोस्ती को अपने साथ रखना चाहते हैं, आपसे रिलेशनशिप बनाना चाहते हैं, इस तरह की इनकी फीलिंग्स हैं। और एक्चुअली इस इंसान के इरादे क्या हैं आपके लिए, इरादे भी हम देख लेते हैं। ओवरऑल इनके दिल में क्या है ये पता करेंगे। सन, ये डेफिनेटली आपके साथ रीबर्थ करना चाहते हैं, ठीक है। आपके साथ एक न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं और वो भी बहुत साफ साफ क्लियर कट कम्युनिकेशन के बाद या कुछ क्लियरिटी आने के बाद, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या है इनके मन में यही चल रहा है कि आपके लिए कन्फ्यूजन ज़रूर है, बट ये डेफिनेटली आपकी पार्टनरशिप चाहते हैं और यस ये आपके साथ कुछ सच्चाई बताकर आगे बढ़ना चाहते हैं। क्लियरिटी आनी चाहिए, उसके बाद ये आगे बढ़ना चाहते हैं। कुछ कार्ड्स और लेती हूँ, और क्या है इनके मन में, यूनिवर्स हमें गाइड करें। <clears throat> मन में क्या है मेरे व्यूअर्स के लिए।
जिसका नाम मेरे व्यूअर्स सोच रहे हैं उनके मन में क्या है। ओके गाइस, फोर कार्ड्स इस तरह से निकालूंगी मैं। ये हो गया one, two, three and four. Okay okay, bottom वाली एनर्जी पॉइज्ड की है, यानी कि ये बिल्कुल रेडी हैं, कॉन्फिडेंट है। आपके लिए जो भी रिश्ता है उसमें ये डेफिनेटली रेडी और कॉन्फिडेंट लग रहे हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं, सबसे पहला कार्ड है यहाँ पे हैप्पी हैप्पी का, नंबर फोर ट्वेंटी सिक्स इंपॉर्टेंट है, number thirty six thirty seven important है, never ending story, number thirty four and number thirty five important है। किसी की एज भी हो सकती है गाइस, ओके। तो twenty six, thirty seven, thirty four, thirty five किसी की एज हो सकती है या फोर्टी एट, ठीक है। तो ये इंसान जिसके बारे में आप पूछ रहे हैं डेफिनेटली आपके लिए कॉन्फिडेंट भी है, रेडी भी है, ठीक है। ये जब कभी भी आपकी तरफ से इशारा मिलती है आपसे न्यू बिगनिंग करेंगे, ठीक है। ये सिर्फ और सिर्फ आपकी तरफ से कुछ मतलब जैसे आ, कुछ क्लियरिटी चाहते हैं आपकी तरफ से। <clears throat> कोई लियो हो सकता है, मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है। यहाँ पे देखिए क्या है, इनकी खुद की एनर्जी ये है कि बिना किसी डिमांड के आपके साथ ही एक बार रिलेशनशिप बना के देखना चाहते हैं। बात की बाद में सोचेंगे, पर एट प्रेजेंट इनकी एनर्जी ये आ रही है कि ये बिना किसी डिमांड के आपके साथ रहना चाहते हैं, क्योंकि ये भी अभी बिल्कुल कंफर्म नहीं है आपके लिए कि आपके बारे में जैसे किस तरह का रिश्ता चाहते हैं या आपसे क्या चाहते हैं। ये कन्फ्यूजन में है, इसलिए बिना किसी डिमांड के आपके साथ सिर्फ और सिर्फ रिश्ता बनाने की सोच रहे हैं, ठीक है। आपके साथ मेल मिलाप करना चाहते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे लगता है। ये आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, आपके बारे में ये लगता है इनको कि आपको सेल्फ एस्टीम इश्यूज़ है, यानी कि कोई भी चीज़ के बारे में आप सोचते हो या डिसीज़न लेते हो तो आपको कॉन्फिडेंस नहीं रहता उस बारे में कि सही है या गलत, ठीक है। आपके डिसीज़न आप खुद सोचते हो कि गलत है या सही है, इस बारे में आप बिल्कुल भी कॉन्फिडेंस लेवल नहीं है आपका, ठीक है। कोई भी आप निर्णय लेते हो तो उसमें बिल्कुल भी आपको नहीं लगता है कि सही है या गलत है, ठीक है। आप बिल्कुल भी मतलब उसके बारे में निश्चित नहीं होते हो कि सही कर रहा हूँ या गलत कर रहा हूँ, ठीक है। इस तरह से आपके बारे में सोचें। अपने ही डिसीज़न को आप क्रिटिसाइज़ भी करते हो ऊपर से, ठीक है। आपके लिए फीलिंग्स ये हैं कि जिस तरह से आपको इनकी ज़रूरत है, इनको पता है कि आपको इनकी ज़रूरत है, ठीक है, तो इनको भी आपकी ज़रूरत है, इनको ये लगता है, ठीक है। इनको बेहतरी से पता है कि आप इंटरडिपेंडेंट हो, जिस तरह की परिस्थितियाँ आपकी चल रही है उस तरह की इनकी चल रही है, कहीं ना कहीं आपको ज़रूरत है तो इनको भी ज़रूरत है आपकी, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इंटरडिपेंडेंट हो आप, एक दूसरे पर निर्भर हो, इस तरह की ये चीज़ें सोच रहे हैं, इसीलिए आपसे पार्टनरशिप चाहते हैं, इसीलिए प्यार मोहब्बत या रिलेशनशिप बनाना चाहते हैं। इवन ये आपसे कोई डिमांड नहीं कर रहे अभी, लेकिन फ़िलहाल आपसे एक शुरुआत करके देखना चाहते हैं, ठीक है। ओवरऑल ये क्या सोच रहे हैं आपके बारे में, इनके दिल में क्या है, लॉयल हार्ट की एनर्जी आ रही है इनके दिल में। ओवरऑल क्या है, यस ये आपको लॉयल मानते हैं, ये आप पे ट्रस्ट कर सकते हैं, ठीक है। किसी भी बात को लेकर आप पे ट्रस्ट करना है, इनकी विश्वास है इनको आपके ऊपर, ठीक है। आप इनके लिए एक लॉयल इंसान की कैटेगरी में आते हो, आप जो भी करोगे इनके लिए, जो भी आप सोचोगे गलत नहीं सोचोगे, ठीक है? किसी का बुरा नहीं चाहते हो, आप एक ट्रस्ट वर्दी इंसान हो, ठीक है? इसलिए आप पे ट्रस्ट करते हैं और ये भी मिरर एनर्जी में है, यानी कि मिरर कार्ड होता है ये तो डेफिनेटली ये भी आपके ऊपर ट्रस्ट करते हैं तो आप भी इन पर ट्रस्ट करें, यही चाहते हैं। इनके दिल में ये है कि आपको ये डेफिनेटली एक रिलेशनशिप में लाना चाहते हैं, नो मैटर अभी इन्होंने भविष्य की नहीं सोची, पर ये आपके लिए रेडी भी हैं, कॉन्फिडेंट भी हैं, ठीक है? तो इस तरह की एनर्जी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। चलिए देखते हैं कुछ मैसेजेस जिससे हमको पता चलेगा कि इंसान आपके बारे में और क्या सोचते हैं। तो बहुत सारे कार्ड मैंने बिछा लिए, रैंडमली कोई सा भी उठा लूँगी मैं। सबसे पहले ये वाला कार्ड हाथ में आ रहा है मेरे और इसमें क्या लिखा हुआ है चलिए पढ़ लेते हैं। It is important right now to take a step back, यानी कि इनको ये लगता है कि अभी इंपॉर्टेंट है कि आप थोड़ा सा पीछे चले जाएं, आगे नहीं बढ़ने से पहले थोड़ा पीछे जाएं and spend some time alone, यानी कि कुछ समय अपने आप के लिए बिताएं। Instead of placing of focus of another another now is the time for give to yourself, यानी कि अगर किसी और चीज़ पे फोकस करना चाह रहे हो तो ये डेफिनेटली चाहते हैं कि फ़िलहाल ये खुद आप जो है खुद अपने आप पे फोकस करें, ठीक है। तो अपने ऊपर फोकस करना ज़रूरी है। इनको ये लग रहा है कि अभी फ़िलहाल आगे मत बढ़ो, थोड़ा सा पीछे चल के अपने ऊपर फोकस करो, ठीक है, ये कहना ये चाहते हैं। दूसरा कार्ड मेरे पास ये वाला है जो रैंडमली मैंने सेलेक्ट किया है और इस पर क्या लिखा हुआ है, Criticising one another will only lead to further unhappiness, यानी कि एक दूसरे को क्रिटिसाइज़ करना, आप गलत हो, ये गलत हैं, आप कॉन्फिडेंट हो, ये अनकॉन्फिडेंट है, इस तरह की बातें या किसी के डिसीजन को क्रिटिसाइज़ करना गलत है। ये सिर्फ अनहैप्पीनेस या फिर जैसे कहते हैं ना चीज़ें ख़राब करती है चीज़ें, ठीक है। Love and accept each other as you are, यानी कि एक दूसरे को वैसे ही स्वीकार करो जैसे एक दूसरे हैं, ठीक है। जिस तरह की आपकी परिस्थितियाँ उसमें आपको ये यही कहना चाहते हैं कि एक दूसरे को क्रिटिसाइज़ मत करो, आप जैसे हैं वैसे ही स्वीकार करो एक दूसरे को, ठीक है। And your relationship will magically transform, यानी कि ऐसा करोगे तो आपका रिलेशनशिप मैजिकली ट्रांसफॉर्म हो जाएगा, ठीक है। तीसरा कार्ड मैं ये वाला लूँगी, ये वाला मुझे अच्छा लग रहा है। चलिए देखते हैं इस पर क्या है इनका message. Playfulness, laughter is the best therapy, have some fun together and remember love is the greatest healer, यानी कि आप एक दूसरे के साथ लव अफेयर में आते हैं या रिलेशनशिप में आते हैं तो ये आपको हील करेगा, ये कहना ही चाहते हैं, ठीक है। लास्ट वन ये वाला कार्ड लूँगी और इस पर क्या लिखा हुआ है, क्या कहना चाहते हैं, ये क्या सोच रहे हैं, दिल से क्या सोच रहे हैं आपके लिए। When it comes to matter of hearts there is no right and wrong, यानी कि कहना ये चाहते हैं कि जब दिल की बात आती है तो सही गलत कुछ भी नहीं होता, ठीक है। युद्ध में कूदने के बाद में जब इंसान सोचता है, जैसे युद्ध में कूद जाते हैं तो उसके बाद कोई किसकी हार किसकी जीत कोई नहीं सोच पाता, उसी तरह से आप ये आपसे ये कहना चाहते हैं कि जब दिल की बात आती है तो हार या जीत या राइट और रॉन्ग कुछ भी नहीं होता है। Every choice you make expand your understanding of life and love, यानी कि जो भी आप चुनते हो वो आपकी लाइफ को और आपके विचारों को एक्सटेंड करता है, लाइफ की एनर्जी को एक्सटेंड करता है, ठीक है। इस तरह से ये कहना चाहते हैं। तो पूरी तरह से इनकी रीडिंग में लग रहा है कि यस ये कॉन्फिडेंट नहीं है आपके लिए, अभी ये सिर्फ रिलेशनशिप बनाने की सोच रहे हैं। अगर आप डेफिनेटली इनके साथ जाना चाहते हो तो ये यही सोच रहे हैं कि आप जैसे हैं एक दूसरे को वैसे ही एक्सेप्ट करें, ठीक है। किसी को क्रिटिसाइज़ मत करो कि आप में ये कमी है या आप में ये कमी है, ठीक है। इस तरह से बातें ना करें और ये चाहते हैं कि आप इनके साथ डेफिनेटली फ़न करें ताकि ये जो है एनर्जीज आपसे मैच करे, ठीक है? तो ये जो रीडिंग थी आपसे अगर कुछ भी मैच करता है ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट रीडिंग में फिर से मिलती हूँ, इसलिए मेरा वेट कीजिए। रीडिंग अगर आपको ऐसी पसंद आती है, कोई सजेशन है आपके दिमाग में तो ज़रूर दीजिएगा, ठीक है? नेक्स्ट रीडिंग में फिर से मेरा वेट कीजिए। बाय बाय गाइज, अभी तक के लिए बस इतना ही।